हेलो दोस्तों, आज की इस वीडियो में मैं आपके लिए बहुत ही बड़ी खबर लेकर आया हूँ। आज से पूरे नियम बदल जाएंगे, नौकरी पाना होगा आपके लिए आसान। यानी हम बात करेंगे CET common eligibility test, यानी सभी सरकारी नौकरी के लिए आपको सिर्फ एक ही परीक्षा देनी पड़ेगी। अगर आपको पूरी जानकारी सरल भाषा में चाहिए, सटीक तरीके से पूरी भाषा चाहिए कि नौकरी कैसे मिलेगी, कैसे आपको आवेदन करना है, कैसे सारी चीज़ें आपको, आपकी परीक्षा कौन लेगा, कैसे कैसे पूरा प्रोसेस होगा, उसे जानने के लिए आप इस वीडियो को मेरे साथ आखिरी तक देखें। मैं आपको पूरी प्रक्रिया बताता हूँ। अब SSC railway बैंकिंग में बहुत ही सुनहरे अवसर है। ये CET सभी के लिए है, चाहे वे पुराने स्टूडेंट है चाहे नए स्टूडेंट है, सभी के लिए है। और आपको CET का एग्ज़ाम कितनी बार देना है ये मैं आपको पूरी प्रक्रिया आपको आगे बताऊंगा। आपको पूरी आसान भाषा में सारी चीज़ें बताऊंगा कि रे जो ये CET लागू होगा ये होगा रेलवे पे, बैंकिंग पे और एसएससी पे। पूरा आपको आसान भाषा में दो मिनट में समझाता हूँ। दोस्तों, आपके फैमिली मेम्बर को भी आपकी चिंता रहती होगी कि हमारे बच्चों को सरकारी नौकरी कब मिलेगी, और आप कहीं ना कहीं CET को गूगल पर सर्च कर रहे होंगे कि CET है क्या। आपको एक बात बता देता हूँ, इस बार मोदी जी ने ऐलान किया है कि आपको गवर्नमेंट एग्ज़ाम में कभी भी कोई प्रॉब्लम नहीं होगी, बस आपको एक परीक्षा देनी पड़ेगी, उसी के माध्यम से आप अदर दूसरी परीक्षा में बैठ सकते हो, आपको कोई प्रॉब्लम नहीं होगी। सरकार ने बहुत बड़ा फैसला लिया है जो कि मैं आपको बहुत ही सरल भाषा में समझा दिया हूँ। तीन करोड़ यू तीन करोड़ परीक्षार्थी को होगा लाभ, युवाओं के लिए बड़ा फैसला। तीन करोड़ एक बहुत ही बड़ी संख्या होती है दोस्तों, इसमें आप सभी शामिल है। अब आपको भागदौड़ करने की बिल्कुल भी ज़रूरत नहीं है। अब ना ही किसी ट्रेन का झंझट है और ना ही किसी एग्जाम सिटी सेंटर का झंझट है। आपको बहुत ही आसानी से सी CET क्रैक करके common eligibility test आप आसानी से सरकारी नौकरी पा लोगे, आपको कोई भी प्रॉब्लम नहीं होगी। CET को क्रैक करने में आपको कोई प्रॉब्लम नहीं होगी। बताते हैं पूरी जानकारी आगे।
CET यानी Common Eligibility Test, क्या फ़ायदे हैं, क्या नुकसान है, पूरी जानकारी आपको दे रहा हूँ, वीडियो को आखिरी तक देखिएगा। अगर स्टेट गवर्नमेंट चाहेगी तो स्टेट गवर्नमेंट आपको फ़ायदा भी दे सकती है। केवल इसका सर्टिफिकेट होगा, जो ये आप परीक्षा दोगे इसका सर्टिफिकेट होगा। ये सर्टिफिकेट बहुत ही खास होगा और ये बहुत ही बड़ी बात है कि इसमें आपको एक सर्टिफिकेट दिया जाएगा। और जो ये जिसको क्या बोलेंगे, CET बोलेंगे। राष्ट्रीय भर्ती नीति को मंजूरी, राष्ट्रीय भर्ती जो ये आपकी राष्ट्रीय भर्ती है इसको मंजूरी दे दी है गवर्नमेंट ने, तो आपको क्या करना पड़ेगा, नया नियम फिलहाल रेलवे बैंकिंग पे आपका लागू होगा। जो ये नियम लेके आए हैं ये रेलवे बैंकिंग और एसएससी पर लागू होगा। आपको इस टेस्ट को देना है, सिर्फ आपको एक परीक्षा देनी पड़ेगी, आपको अलग-अलग परीक्षा नहीं देनी पड़ेगी। अब पूरी जानकारी आपको मेरी तरफ से समझ में आ रही होगी, आपको कोई प्रॉब्लम नहीं हो रही होगी। सुनिएगा पूरी बात को, पहले आराम से सुनिएगा। राष्ट्रीय भर्ती नीति को मंजूरी, राष्ट्रीय भर्ती को मंजूरी, एक ही आवेदन, एक ही शुल्क और एक ही परीक्षा होगी। और दोस्तों आपको एक बात याद रखनी है, अगर आप पहले एग्ज़ाम पे पैसा खर्च करते थे अपने मम्मी पापा का, जैसे कि आपको रेलवे का एग्ज़ाम देना था, अलग-अलग पैसा खर्च करते थे, एसएससी पे खर्च करते थे, बैंक पे खर्च करते थे, लेकिन दोस्तों अब आपको ऐसा नहीं करना पड़ेगा। आने वाले टाइम पे ये सभी परीक्षा पर लागू हो जाएगा, जिससे कि आपका खर्चा भी बचेगा, आपको आने जाने में कोई प्रॉब्लम नहीं होगी। आपके शहर में एक एग्ज़ाम सिटी सेंटर बना दिया जाएगा जिसमें आपका सभी का पेपर होगा, और चाहे आपका CET के बाद में आप किसी भी पेपर में बैठ सकते हो, चाहे रेलवे हो या बैंक हो या एसएससी हो। आपको पूरी जानकारी आखिरकार मिल गई होगी मेरी तरफ से। तो दोस्तों आपको बात यह है कि आपको समझाए कैसे। देखो दोस्तों, आपकी परीक्षा एक होगी लेकिन आपके एग्ज़ाम अलग-अलग थे पहले, तो इसको क्या बोलते हैं, CET, common eligibility test. मैं आपको एक एग्जाम्पल लेकर बताता हूँ, एक एग्जाम्पल लेकर मैं आपको बता रहा हूँ। देखो दोस्तों, जैसे आप पहले क्या करते थे, जैसे मान के चलो पहले क्या होता था, एसएससी के जैसे एसएससी का पेपर होता था, बैंक का पेपर होता था, रेलवे का पेपर होता था, लेकिन अब आपको क्या करना पड़ेगा, सिर्फ आपको एक ही परीक्षा देनी पड़ेगी। जैसे कि मान के चलो CET का आपने पेपर दिया, और उसमें आपके पचास बच्चे बैठे और उनमें से दस ने CET पास कर लिया, तो वो किसके लिए एलिजिबल हो जाएंगे? जो मेंस का पेपर होता था, जैसे आपने बैंक का प्री दिया, आपको आप प्री की जगह CET देना पड़ेगा। किसी भी एग्ज़ाम में अगर आपने SSC railway bank, अगर आपने एक बार CET पास कर लिया तो आप किसी भी पेपर में बैठ सकते हो, चाहे वो एसएससी का मेंस हो, चाहे वह बैंक का मेंस हो, चाहे रेलवे का मेंस हो, आप किसी भी पेपर के लिए एलिजिबल हो जाओगे। किसी भी एग्ज़ाम में बैठने से आपको कोई नहीं रोक पाएगा। ये है हमारा CET. आखिरकार ये आपके लिए बहुत ज़्यादा लाभदायक, फ़ायदेमंद होगा, लेकिन आपको पूरी जानकारी इसके बारे में पहले होनी चाहिए। ये बात अब समझने वाली है। जैसा कि दोस्तों देखो, जो ये आपका CET है वो आपके लिए रेलवे के लिए लाभदायक होगा, आवश्यक है जो आपके लिए रेलवे के लिए, बैंक के लिए, एसएससी के लिए। पहले आपको क्या करना पड़ेगा, जो CET का सर्टिफिकेट होगा वो आपका एक साल में दो बार इसकी परीक्षा दे सकते हो आप, जो ये CET exam है। और जो इसका सर्टिफिकेट होगा वो कितने साल के लिए वैलिड होगा, वो तीन साल के लिए वैलिड होगा आपका। मतलब आप तीन बार उसको तीन साल के लिए आप इसका यूज कर सकते हो। आप किसी भी मेंस के पेपर में बैठ सकते हो तीन साल तक। यदि आपने CET क्रैक कर लिया तो आप किसी भी एग्ज़ाम में बैठ सकते हो। CET एक कॉमन टेस्ट है, आपको अलग-अलग पेपर के लिए परीक्षा नहीं देनी पड़ेगी। मतलब आपको कुल मिला के बात पता क्या है दोस्तों, जो आपको मैं पूरी बात समझा रहा हूँ, बात यह है कि आपको है ना, जैसे आप प्री देते थे पहले, प्री देते थे किसी भी एग्ज़ाम का, तो आपको क्या करना पड़े, प्री देने के लिए, प्री के बाद आपका मेंस होता था, मेंस होता था, लेकिन अब प्री नहीं देना पड़ेगा, सीधा आपको CET पास करके, CET पास करके आप मेंस के लिए एलिजिबल हो। अगर आपको एक बार CET का, CET का सर्टिफिकेट मिल गया तो आप एसएससी के मेंस भी दे सकते हो, रेलवे का मेंस भी दे सकते हो और बैंक का मेंस भी दे सकते हो। बस आपको प्री से छुटकारा मिल जाएगा। आपकी मेंस के पेपर में बैठने की आपकी खुद की चॉइस होगी। आप साल में कितनी भी बार, कितनी भी बार मतलब, मतलब CET को सर्टिफिकेट का आप यूज कर सकते हो, चाहे वो बैंक का मेंस हो, किसी का मेंस हो, लेकिन आपके पास CET का सर्टिफिकेट होना चाहिए। अगर दोस्तों कई बार ऐसा होगा, जैसे आपके स्टेट गवर्नमेंट है, अगर आपने CET पास कर लिया अगर आपने एक बार CET पास कर लिया तो आपकी स्टेट गवर्नमेंट आपका कोई पेपर नहीं लेगी, डायरेक्ट इंटरव्यू ले लेगी। ये भी हो सकता है इसमें। ये आपको याद रखने की, ये आपको ज़रूरी है, जो आपका CET है आपके लिए बहुत ज़रूरी है। आई होप आपकी पूरी जानकारी समझ में आ गई होगी और आपने इस चीज़ को समझ भी लिया होगा। चलते हैं आगे। दोस्तों, इस वीडियो को देखने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद, थैंक यू सो मच। और जो हमारा चैनल ड्रीमर्स है वो गणित और रीजनिंग की ट्रिक के लिए बहुत ज़्यादा फेमस है, तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें और बेल आइकन को प्रेस करना ना भूलें। इस वीडियो को देखने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद।